हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे Current Affairs की सीरीज़ में। आज है 18 अप्रैल और 18 अप्रैल को हम सेलिब्रेट करते हैं वर्ल्ड हेरिटेज डे। आज हम वर्ल्ड हेरिटेज डे के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जानेंगे। वर्ल्ड हेरिटेज डे यानी इसे international day for monuments and sites के नाम से भी हम जानते हैं। आप, आपको अगर याद होगा तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 49 है, वह किससे रिलेटेड है? आर्टिकल 49 रिलेटेड है हमारे हिस्टोरिकल प्लेसेस एंड मॉन्यूमेंट्स के प्रोटेक्शन की बात करता है आर्टिकल 49। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि किस आर्टिकल में इन्वायरमेंट एंड फॉरेस्ट के संरक्षण की बात की गई है, हमारे संविधान के किस आर्टिकल में इन्वायरमेंट एंड फॉरेस्ट के संरक्षण की बात की गई है। चलिए अब हम वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स से रिलेटेड इंपॉर्टेंट चीज़ों को जानते हैं। अगर हम बात करें इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो इससे जो है international council on monuments and sites के द्वारा 1982 में प्रपोजल पेश किया गया था यूनेस्को के सामने इस डे को मनाने के लिए, और यूनेस्को के अप्रूवल के बाद 1983 में फर्स्ट टाइम 18 अप्रैल को सेलिब्रेट हुआ था वर्ल्ड हेरिटेज डे। और इस साल के थीम की बात करें तो 2024 का थीम है डिस्कवर एंड एक्सपीरियंस डाइवर्सिटी। यह थीम है इस बार के international monuments and sites day का, आप इसे याद रखेंगे। इसी पे बेस्ड एक क्वेश्चन है आपके लिए। उसके पहले हम एक बार इंडिया रिलेटेड सारे हिस्टोरिकल प्लेसेस यानी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स देख लेते हैं। हमारे इंडिया में टोटल कितने वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं यूनेस्को के, तो टोटल 42 है, जिसकी पूरी लिस्ट यहाँ पे है। इन 42 साइट्स में 34 कल्चरल साइट्स हो जाते हैं, 7 नेचुरल एंड 1 मिक्स्ड साइट्स हैं। और उसमें अगर हम सबसे पहले रिसेंटली एडेड जो भी साइट्स हैं उन्हें देख लेते हैं। रिसेंटली यानी 2023 में दो साइट्स ऐड हुए हैं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के रूप में। एक है आपका sacred ensembles of the Hoysala जो कर्नाटका का है, और दूसरा है शांति निकेतन जो वेस्ट बंगाल का है। ये दोनों 2023 में ऐड हुए हैं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के रूप में, और इन दोनों को मिला के टोटल 42 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं। बाकी के नेम्स की बात करें तो एक आपका फ-, जैसे कल्चरल साइट से स्टार्ट करते हैं, Agra fort, Ajanta caves, archaeological sites of Nalanda Mahavihara, ये नालंदा का जो साइट है यह 2016 में ऐड हुआ था। फिर Buddhist monument Sanchi, Champaner archaeological park, Chhatrapati Shivaji terminus, churches and convents of Goa, Dholavira Harappan city, Elephanta caves, Ellora caves, Fatehpur Sikri, great living Chola temples, group of monuments at Hampi, Mahabalipuram, Pattadakal, hill forts of Rajasthan, Historic city of Ahmedabad, Humayun tomb Delhi, Jaipur city Rajasthan, Kakatiya Rudreshwar temple Telangana, Khajuraho group of monuments, Mahabodhi temple complex Bodhgaya या बिहार का है जो 2002 में ऐड हुआ था। यानी आपके बिहार में दो साइट्स है, एक महाबोधि टेम्पल बोधगया का 2002 में ऐड हुआ था, दूसरा नालंदा जो 2016 में ऐड हुआ था। नेक्स्ट है आपका mountain railways of India, Qutub Minar Delhi, Rani ki Vav, Red Fort complex, rock shelters Bhimbetka, Hoysala और शांति निकेतन हमने पहले ही देख लिया, sun temple Konark, Taj Mahal, architectural work of Le Corbusier and outstanding contribution to the modern movement, ये चंडीगढ़ का है, Jantar Mantar Jaipur and Victorian Gothic and art deco ensembles of Mumbai. ये कल्चरल 34 हो गए। नेचुरल साइट्स में है great Himalayan national park conservation area, Kaziranga national park, Keoladeo national park, Manas wildlife sanctuary, Nanda Devi, valleys of flowers national park, Sundarbans national park and Western Ghats. और आपका मिक्स्ड में आ जाता है कंचनजंगा नेशनल पार्क। तो हमने देखा यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स को, सारा साइट्स हमने एक बार देख लिया। अब बात करते हैं इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज एलिमेंट्स के बारे में। तो अगर हम जानते हैं कि रिसेंटली आपको पता है fifteenth intangible cultural heritage add हुआ है, वह है गरबा। गुजरात का गरबा ऐड हुआ है as a fifteenth intangible cultural heritage. और बाकी के जो फोर्टीन्थ पहले से थे उसकी लिस्ट यहाँ पे है, आप सारा एक बार देख जाएंगे सारे नाम्स को, जिसमें छाऊ डांस भी है, कालबेलिया डांस भी है राजस्थान का, बुद्धिस्ट चैंटिंग भी है, ट्रेडिशन ऑफ वैदिक चैंटिंग भी है। और रिसेंटली एडेड में अगर हम देखें तो योगा आपका ऐड हुआ था 2016 में, कुंभ मेला 2017 में और दुर्गा पूजा आपका ऐड हुआ था 2021 में और रिसेंटली 2023 में गरबा ऐड हुआ था। तो मेनली आपको जो रिसेंटली एडेड है उनके नाम याद रखे हैं और बाकी के नाम एक बार आप पढ़ जाएंगे कि अगर एग्जाम में आए तो आप टिक कर सकें। चलिए अब हम एक बार एक क्वेश्चन का आंसर देख, एक क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। What is the theme of World Heritage Day 2024? Option 1, discover and experience diversity. Option 2, shared culture, shared heritage and shared responsibility. Option 3, heritage and climate and option 4, rural landscape. तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर बताएंगे कि इसका आंसर क्या हो जाएगा। मैंने आपको फर्स्ट स्लाइड में भी एक क्वेश्चन पूछा था आर्टिकल रिलेटेड, आप वो भी मुझे जरूर बताएंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं। हमारा आज का दूसरा क्वेश्चन है, The government of India extended the deadline to link the central government health scheme CGHSID with option 1 Aadhaar, option 2 PAN, option 3 ABHA and option 4 all of the above. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड यानी आभा। आभा जो है ये इसका फुल फॉर्म क्या हो जाता है, तो इसका फुल फॉर्म हो जाता है Ayushman Bharat health account ID. इसे ऐड, इसे लिंक करने के लिए अभी जो डेडलाइन है वो ministry of health, ministry of health and family welfare के द्वारा जो है रिसेंटली आयुष्मान आईडी एंड या सीजीएचएस आईडी को लिंक करने की वैलिडिटी को 30 जून तक बढ़ा दिया गया है, इसलिए यह अभी न्यूज़ में है। यहाँ पे बात करें आयुष्मान भारत स्कीम की, तो यह कब स्टार्ट किया गया था? आयुष्मान भारत स्कीम जो है यह स्टार्ट हुआ था 2018 में लॉन्च हुआ था और इसकी नोडल एजेंसी क्या है, तो इसकी नोडल एजेंसी है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी। ये है आयुष्मान भारत की नोडल एजेंसी। और यहाँ पे अगर ये नेशनल, ये नेशनल लेवल पे हो जाती है और स्टेट लेवल पे हो जाता है, स्टेट हेल्थ एजेंसी हो जाता है इसका नोडल एजेंसी। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है, Who has signed a memorandum with Jeevika Bihar and Umed Maharashtra to extend Prayas to rural livelihood missions? Option 1 ADB, option 2 World Bank, option 3 Women's World Banking and option 4 SIDBI. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4 यानी सिडबी। सिडबी क्या है? सिडबी का फुल फॉर्म की बात करें तो इसका फुल फॉर्म हो जाता है स्मॉल इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट बैंक। यह जो बैंक है इसके द्वारा बैंक ऑफ इंडिया, इस बैंक ने वर्ल्ड वुमेन वर्ल्ड बैंकिंग इसके साथ मिलकर जीविका बिहार एंड उमेद महाराष्ट्र से मेमोरेंडम किया है ताकि यह जो प्रयास स्कीम है इसको स्टेट लेवल पर एक्सटेंड किया जा सके और लो इनकम वुमेन्स को अफोर्डेबल क्रेडिट एक्सेस प्रोवाइड किया जा सके और उन्हें जो, और यहाँ पे cluster frame, sorry, cluster level federation को प्रमोट किया जा सके स्टेट लेवल पे महाराष्ट्र एंड बिहार में। सिडबी जो है पायलट बेसिस पे पहले महाराष्ट्र एंड बिहार में 35 टू 40 क्लस्टर लेवल फेडरेशन के साथ पार्टनरशिप करेगी। उसके बाद इसमें लगभग 5000 वुमेन इंटरप्रेन्योर्स को दो लाख तक का, 2 लाख तक का अफोर्डेबल क्रेडिट अवेलेबल कराया जाएगा। यहाँ पे आप इन नेम्स को याद रखेंगे, कौन-कौन से नेम थे, तो सिडबी है, जीविका बिहार है, उमेद महाराष्ट्र है, वुमेन वर्ल्ड बैंकिंग और साथ में एक और नाम आपको याद रखना है वह है मेट लाइफ, sorry Met Life Foundation, यह भी इसके साथ यहाँ पे इस इस चीज़ का हिस्सा है, तो ये याद रखेंगे। और प्रयास स्कीम की बात करें तो यह जो प्रयास स्कीम है आपका सिडबी का, इसके तहत माइक्रो इंटरप्रेन्योर्स की हेल्प की जाती है और उन्हें लेवल अप करने में सहायता दी जाती है लोन्स के थ्रू, स्पेशली जो भी वुमेन्स होते हैं और वुमेन और अंडर प्रिविलेज्ड पर्सन्स जो होते हैं उन स, उन सभी को हेल्प की जाती है इस प्रयास स्कीम के द्वारा। जो सिडबी का स्कीम है इसे स्टेट लेवल पर एक्सटेंड करने के लिए अभी मेमोरेंडम साइन किया गया है जीविका बिहार एंड महाराष्ट्र उमेद के साथ। और अगर हम सिडबी की बात करें तो सिडबी जो है वह एक स्टैचुरी बॉडी है और यह 1990 में एस्टैब्लिश हुआ था, जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आता है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है, नहीं नेक्स्ट क्वेश्चन हम ये देखेंगे अभी। अगला क्वेश्चन है, Ahmad Abdullah Al Ahmad Al Sabah has become the new prime minister of which country? Option one Kuwait, option two Iran, option three Iraq and option four Saudi Arabia. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन यानी कुवैत। कुवैत के ये न्यू प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं, इसलिए इनका नाम इम्पॉर्टेंट हो जाता है। और अगर हम कुवैत को मैप में देखें तो ये है कुवैत, इसके वेस्ट में आपका हो जाता है इराक, और फिर यहाँ पे साउथ में सऊदी अरबिया है और नॉर्थ में इराक जो है आपका वेस्ट एंड नॉर्थ दोनों में है, और यहाँ पे साउथ में सऊदी अरबिया है और इधर आपका हो जाता है पर्शियन गल्फ। अब हमारा अगला क्वेश्चन है सेशन का, At the Khelo India NTPC National Ranking Archery Competition, who won the silver medal? Option 1 Sheetal Devi, option 2 Ekta Rani, option 3 Suman Sharma and option 4 Anuradha Sinha. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू या सॉरी ऑप्शन वन यानी शीतल देवी। शीतल देवी ने इस कंपटीशन में सिल्वर मेडल जीता है और इस कंपटीशन की विनर रही है हरियाणा की एकता रानी। इसके साथ ही हम आज का सेशन यहाँ पे एंड करते हैं। बाकी के क्वेश्चन जो एक रह गया है वो हम अगले सेशन में आपसे डिस्कस करेंगे। मिलते हैं हम आपसे अगले सेशन में नए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के साथ। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और साथ ही जो भी मैंने क्वेश्चंस पूछे हैं उसके आंसर आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। धन्यवाद।